आप कहोगे हमसे तो गोपाल जी बोलते नहीं। आप ये बताइए, गोपाल जी का छोटा बाल स्वरूप है और बालक कभी भी खुद नहीं बोलता है, उसको बोलना सिखाना पड़ता है तब बोलता है। आपने अपने गोपाल जी को कितनी बार बोलना सिखाया? आप अपने बच्चों के लिए रोज अच्छे अच्छे कहीं जाते हो, कपड़े लाते हो, अच्छा खाने को डेली कुछ ना कुछ बनाते हो, गोपाल जी के लिए आप कितना करते हो? मूर्ति बोलेगी, मूर्ति खाएगी, सब कुछ करेगी। इसीलिए कहा, कौन कहता है भगवान खाते नहीं,
कौन कहता है भगवान आते नहीं।
कौन कहता है भगवान खाते नहीं।
कौन कहता है भगवान खाते नहीं। भक्तों के जैसे खिलाते नहीं।
आता है नहीं आता? तो किसके जैसे? बेर शबरी के जैसे खिलाते नहीं।
बेर शबरी के जैसे खिलाते नहीं।
कौन कहता है भगवान आते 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 नहीं।
किसके जैसे? तुम मीरा के जैसे बुलाते नहीं।
तुम मीरा के जैसे बुलाते नहीं।
कौन कहता है भगवान सोते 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 नहीं।
माँ यशोदा के जैसे सुलाते नहीं।
माँ यशोदा के जैसे सुलाते नहीं।
एक रात कन्हैया नहीं सोए तो माँ मैया पूरे ब्रज के वैद्यों को इकट्ठा कर लेती थी, मेरे लाला को कोई परेशानी है, कोई बीमारी है। पूरी रात मैया नहीं सोती थी अगर कन्हैया ना सोए तो। हमें वो भगवान नहीं चाहिए जिसके हाथ नहीं हो, जिसके पैर नहीं हो, जो खाता ना हो, जो सोता ना हो। गोपी कहती है हमें वो भगवान चाहिए जो हमारा हाथ पकड़ के नाच सके। हमें वो भगवान चाहिए जिसके साथ हम महाराज कर सके, जिसको अपने हाथों से माखन खिला सके। कौन कहता है भगवान नाचते नहीं,
कौन कहता है भगवान नाचते नहीं।
गोपियों की तरह तुम नचाते नहीं।
गोपियों की तरह तुम नचाते नहीं।
उन गोपी जैसा भाव, उसके लिए श्री ठाकुर जी सब नियम बदल सकते हैं। उसके लिए प्रभु बालक बन सकते हैं। सब मर्यादाओं को भगवान ने तोड़ दिया। ब्रज का कन्हैया कुछ अलग ही है, इसलिए तो गोपी कह रही है जयति तेधिकम जन्मना व्रज। हे प्रभु, आपने इस ब्रज में जन्म लेके इस ब्रज को वैकुंठ से भी बड़ा कर दिया। क्यों? बोले वैकुंठ में आपकी मर्यादाएं हैं, आप चलते हैं, नौकर आगे पीछे दास सेवक सब चलते हैं। भगवान राम चलते हैं तो मर्यादा में चलते हैं। ऐसा शास्त्रों में लिखा है जब प्रभु राम चलते तो चार कदम बस आगे तक देखते हैं, उससे ऊपर उनकी गर्दन नहीं होती। लेकिन ब्रज का ठाकुर ये जब चलता है तो जानबूझ करके गोपियों को इशारा कर करके, ताकि इनका मन मेरी तरफ आकर्षित हो। कोई गोपी नहीं देख रही हो तो ठाकुर जी को अपनी बेइज्जती लगती है, हम जा रहे और हमें नहीं देखे। भगवान ने ब्रज में आके सब मर्यादाएं तोड़ दी, सब नियम तोड़ दिए।
और क्यों तोड़ा? क्यों? क्योंकि ब्रज ठाकुर जी का घर है, घर में कोई बंठन के नहीं रहता। आप ऑफिस जाते हो, आप टाई कोट पेन शर्ट सब पहन के जाते हो, पर अपने घर आते हो क्या चौबीस घंटे रात को भी अच्छे एकदम पहन करके, जूते पहन के, टाई लगा के सोते हो? माताएं पार्टी में जाएंगी तो सज धज के जाएंगी, पर अपने घर जाएंगी तो ये नहीं कि चौबीस घंटे ज्वेलरी पहन के रहेंगी, सज के ये करके। घर में आके सब मर्यादाएं छूट जाती, सब आभूषण छूट जाते। भगवान ने भी ब्रज में आके सब आभूषण मर्यादा के उतार दिए और प्रभु ब्रज के बालक बन गए। कहाँ ये शेषनाग पर नृत्य करते हैं और कहाँ जब नाग पंचमी को गोपी कोयले से घर के बाहर एक नाग बनाती है तो कहते गोपी इसको दूर कर, मुझे इसको देख के डर लग रहा है। श्री चैतन्य महाप्रभु कहते बंगला भाषा में, तुम्हार लीला तुम ही जानो और केनो जानते पारी ना। हे प्रभु आपकी लीला आप ही जान सकते हो, कब क्या कर दो कुछ नहीं पता। इसलिए भक्तों पर, इसलिए इनका नाम भक्त वत्सल है। अनेकों भक्तों पर कृपा की। और भागवत क्या है? भगवान से ज्यादा भगवान के भक्तों की कथा। अगर हम केवल भगवान भगवान की कथा सुनाएं तो भगवान ज्यादा देर कथा में नहीं बैठेंगे, अपनी कथा उनको पसंद नहीं आती। ये तो सीधी सी बात है। यहाँ जितनी भी माताएं बैठी हैं, आप बहुत अच्छी कुकिंग करती हो, आप बहुत अच्छा कोई भी काम करती हो, कोई आपके घर आए आपकी बहुत प्रशंसा करे, आपको अच्छा लगेगा? अच्छा लगेगा, सीधी सी बात है। आपके कोई बालक की प्रशंसा करे, अरे आपकी बेटी तो बड़ी संस्कारवान है, आपका बेटा तो बड़ा अच्छा है, कितने अच्छे संस्कार दिए, आपको अपनी प्रशंसा ज्यादा अच्छी लगेगी या अपने बच्चों की? बच्चों की प्रशंसा अच्छी लगेगी। तो ठाकुर जी की बड़ाई बड़ाई करते रहो तो भगवान को पसंद नहीं आती। जब भक्त की कोई कथा आती है तो प्रभु एकदम तैयार होके बैठ जाते कथा सुनने। देखने में हम सब श्रोता हैं कथा के, हम सब कोई वक्ता है कोई श्रोता है, पर सचमुच इस कथा के वक्ता भी भगवान है और इस कथा के श्रोता भी भगवान है। इसलिए ये भगवान की सुंदर लीला, समय नहीं है क्योंकि अभी बहुत आगे प्रसंग भी बाकी है, किंतु हम संक्षेप में सूक्ष्म में श्रवण करते हुए आगे बढ़े।
श्री सुखदेव गोस्वामी राजा परीक्षित को आगे की कथा श्रवण करा रहे हैं। सृष्टि का प्रारंभ सृष्टि का प्रारंभ हुआ मनु महाराज शतरूपा महारानी के द्वारा, जिनके तीन पुत्र हुए, तीन पुत्री हुई, दो पुत्र हुए, आकुति, देहुति, प्रसूति। तीनों का विवाह हुआ। तीनों का वर्णन भागवत में विस्तार से आता है। दो पुत्र हुए, उत्तानपाद और प्रियव्रत। महाराज उत्तानपाद के पुत्र श्री ध्रुव महाराज हुए, जिन्होंने पांच वर्ष की अवस्था में भगवान को प्राप्त कर लिया। आगे राजा प्राचीन वरे की कथा आई, जो यज्ञ करते थे और यज्ञ में बलि चढ़ाते थे पशुओं की। नारद जी ने आके समझाया कि कोई धर्म पशु हत्या को इजाजत नहीं देता है। मैंने कल भी शायद थोड़ी सी चर्चा हुई थी इस बारे में कि कभी भी कोई भी धर्म किसी पशु हत्या को, जीव हत्या को मान्यता नहीं प्रदान करता है। अगर कुछ तथाकथित धर्म कहते हैं कि हमारा धर्म पशु हत्या के लिए इजाजत देता है, तो ये उनकी नासमझी है, क्योंकि जीव हत्या इस दुनिया में सबसे बड़ा पाप है। मैं आपसे प्रार्थना करूं, हो सकता है आप नहीं, आप सब भक्त हैं, कथा में आए नहीं करते हो, लेकिन आपके बच्चे या कोई आपके सर्कल में कोई फ्रेंड्स, रिलेटिव, कोई भी मांसाहार करता हो, मांस खाता हो, गलत आहार करता हो, आप उनको समझाइए कि एक पशु हत्या से कितना बड़ा पाप लगता है। आप एक पशु को मारेंगे, उसको भी खून निकलेगा, आपको लगती है आपको भी खून निकलता है, वो भी चिल्लाते हैं, फर्क इतना है कि उनकी आवाज है। हम ह्यूमन राइट्स की बात करते हैं, रोज लेके बैठ जाते ह्यूमन राइट्स हमारा है, लेकिन उन पशुओं का भी तो कोई अपना राइट है, उनका भी तो कोई अपना, लेकिन हम उनकी तरफ ना देख के सिर्फ अपने बारे में देखते हैं। भारत में आज के समय में एक बहुत बड़ा विषय चल रहा है, गो हत्या। तो गो हत्या का ये विषय उठा तो कुछ लोगों से कहा गया कि आप गौमांस क्यों खाते हो, तो बड़े चौंकाने वाले बयान आए। वो बयान भी कोई नॉर्मल लोगों के लिए नहीं, बहुत बड़े पढ़े लिखे लोगों के, जो बड़े बड़े पद पर बैठे उन लोगों के बयान आए। और वो कहते हैं कि हम क्या खाएं ये हमारा अधिकार है, ये हमारा मौलिक अधिकार है। आप क्या खाओ ये सचमुच आपका मौलिक अधिकार है, लेकिन आप किसी पशु का मौलिक अधिकार अपने अधिकारों के लिए छीन नहीं सकते। कल को आप इंसानों को खाने लगे और कहें हमारी मर्जी हम कुछ भी खाएं, कुछ नियम है दुनिया सर, जैसे गवर्नमेंट के रूल होते हैं वैसे उस सरकार के भी कुछ नियम हैं, उनको नहीं मानोगे तो फिर बहुत बड़ा नुकसान होगा। पशु हत्या बढ़ रही है जिसके कारण प्रकृति में बहुत नुकसान हो रहा है। पशुओं को मारते जा रहे हैं, प्रकृति के साथ छेड़छाड़ करते जा रहे हैं। इंसान पशुओं को मार रहा है। एक शेर भूखा रह सकता है लेकिन कभी घास नहीं खा सकता, क्योंकि भगवान ने उसको मांसाहारी बनाया है, वो उसका स्वभाव है। पर इंसानों का स्वभाव है शाकाहारी, फिर भी वो उसको छोड़ करके गलत रास्ते पर जा रहे हैं। आप बहुत सारे लोग होंगे जो बहुत रेस्टोरेंट में जाते होंगे। एक मैकडोनल्ड्स एक स्थान है, एक सर्वे हुआ जिसमें बताया गया केवल अकेले मैकडोनल्ड्स के लिए डेली साठ हजार गोवंश को वर्ल्ड वाइड, पूरे वर्ल्ड में अकेले मैकडोनल्ड्स के लिए एक दिन में मार दिया जाता है, बीफ के लिए। आज के भारतीय बच्चे भारतीय बच्चे बीफ खाने लगे। और मैं केवल विदेशों की बात नहीं कर रही, भारत में जाके देखिए, भारत में बड़े बड़े होटल्स में, फाइव स्टार होटल्स में बीफ मिलने लगा। भारत की बड़ी बड़ी जो अच्छी यूनिवर्सिटियां हैं उन यूनिवर्सिटियों में बीफ पार्टी होने लगी। अभी जे एन यू का बहुत भयंकर बवाल दिल्ली में हुआ, आप सबने शायद खबरों के माध्यम से देखा होगा। जे जे एन यू में बीफ पार्टी हुई। तो ये भारत को हम किस दिशा में लेके जाना चाहते हैं, हम अपने धर्म को क्या लोगों को दिखाना चाहते हैं? और भारत पूरे विश्व में भारत बीफ एक्सपोर्ट करने में पहले नंबर पर आता है। मेरी आप सबसे प्रार्थना है, दो तीन चीजें हैं जिससे गोहत्या रोकी जा सकती है। पहला तो गोमांस पर रोक होना चाहिए। आप दुनिया का ठेका नहीं ले सकते, कम से कम अपने आप को तो बदल सकते हैं, या जो आपके आसपास के लोग हो उनको तो बता सकते हैं क्यों गलत है, इससे क्या क्या नुकसान हो रहा है हम हम लोगों को। गोमांस बंद हो। दूसरा, यहाँ बहुत लोग होंगे जो गोमांस तो नहीं खाते होंगे बिल्कुल भी, क्योंकि आप सब हिंदू हैं, Katha में आए हैं। लेकिन एक चीज जो आप लोगों में से बहुत लोग करते होंगे जो कि गोहत्या का एक बहुत बड़ा कारण है, यहाँ अधिकांश लोग होंगे जो लेदर का उपयोग करते होंगे।
चाहे बेल्ट हो, चाहे वॉलेट हो, चाहे जूते हो, या माताएं बहनें पर्स का उपयोग करती हैं फैशन के लिए। लेकिन आपको नहीं मालूम कि आपके इस फैशन के लिए कितने पशुओं को मारा जा रहा है और कितने बेरहमी से मारा जा रहा है। आप सब तो टेक्नोलॉजी में बहुत आगे है, आप दुनिया की चीजें देखते रहते हो, कभी कभार समय निकाल के ये चीजें भी खोजा करो। कभी नेट पे जाके देखना, एक लेदर का उपयोग करने के लिए पशुओं को कितनी बुरी तरह से मारा जाता है, उनके त्वचा को, उनके स्किन को, हम लोगों के लिए। एक गाय को जब स्लॉटर हाउस में ले जाया जाता है तो मांस तो काम आएगा, लेकिन त्वचा भी चाहिए, इसलिए एक सौ बीस डिग्री उबलता हुआ पानी गाय के ऊपर डाला जाता है ताकि उसका ब्लड सर्कुलेशन चलता रहे, ताकि स्किन उतारने में आसानी हो। और हम सब उसमें भागीदार हैं क्योंकि हम कहीं ना कहीं उसका उपयोग कर रहे हैं। आप दुनिया को नहीं बदल सकते, लेकिन कम से कम आप तो प्रण ले सकते हैं। लेदर यूज ना करने से क्या हमारी जिंदगी रुक जाएगी? फिर हम क्यों उपयोग करें? अगर हमारे एक उस चीज को बंद करने से किसी गाय की या किसी और पशु की हत्या रुक जाती है तो यह आपका समाज के लिए बहुत बड़ा योगदान होगा। इसलिए मैं आप सबसे प्रार्थना करूं, लेदर का उपयोग जितना हो सके उससे बचे, जितना हो सके बचे, ताकि पशुओं की हत्या कम हो, गौ माता की रक्षा हो। क्योंकि गौ हत्या भारत का आज सबसे बड़ा विषय। गाय केवल तीन वजह से भारत में मर रही, तीन नहीं चार वजह से। पहला, स्लॉटर हाउस, कत्ल खाने। जब भारत आजाद हुआ था तो भारत में सात सौ सेवन हंड्रेड कत्ल खाने थे, और आज भारत में पैंतीस हजार थर्टी फाइव थाउजेंड कत्ल खाने दिन रात चल रहे हैं। और हद तो तब हो जाती है कि जब आप अपना कोई बिजनेस शुरू करो तो आपको लोन लेना पड़ता है, लेकिन जब आप कोई स्लॉटर हाउस खोलो तो आपको गवर्नमेंट सब्सिडी देती है। तो पहला है कत्ल खाना, दूसरा है प्लास्टिक। प्लास्टिक से गौहत्या बहुत हो रही है अधिकांश, क्योंकि आप सब जानते हैं भारत में सब माताएं बहनों प्लास्टिक में, पॉलिथीन में सब रख के कचरा और वो डाल देती। भारत एक अकेला ऐसा देश है जहां कचरा आपको सब जगह मिल जाएगा सिवाय डस्टबिन के।
सड़कों पर छोड़ देती है, गाय सड़कों पर घूम रही है, कहाँ जाएगी? भूख लगी है क्योंकि कोई मालिक नहीं है, तो वो भोजन के लालच में वो प्लास्टिक पॉलिथीन साथ में खा जाती है। कल भी आपको बताया था, एक बैल का पोस्टमार्टम किया गया तो उसमें से सत्तर से अस्सी केजी प्लास्टिक एक बैल के पेट से निकली। आप सोच सकते हैं सत्तर से अस्सी केजी प्लास्टिक लेकर के वो बैल कैसे जी रहा होगा। और केवल प्लास्टिक नहीं, छोटे छोटे स्टोन, छोटे छोटे लोहे की नेल्स, कीलें, कांच, ये सब गाय के पेट से जब ऑपरेशन होता है तो निकलता है प्लास्टिक। तीसरा, बीमारियां। मालिक नहीं है तो बीमारियों को कौन देखेगा? आप लोगों में से यहाँ अधिकांश लोग ऐसे होंगे जिनको नहीं पता होगा गाय को क्या क्या बीमारी होती है, जबकि गाय को हर बीमारी होती है। कैंसर होता है, अल्सर होता है, हर्निया होता है, बुखार होता है, जुकाम होता है, सब होता है। और चौथा है एक्सीडेंट, क्योंकि भारत की ड्राइविंग तो आप सब अच्छे से जानते हैं। ट्रक्स आते हैं, गाय को मार करके चले जाते हैं। उनके पास इतना समय नहीं है कि कम से कम किसी को इन्फॉर्म कर दे कि यहाँ कोई पशु या कोई गाय मरी है, एक्सीडेंट हुआ है, कुछ नहीं। कल आपको श्याम सुंदर जी बता रहे थे, आप सेवा नहीं कर सकते, चलिए ये तो अलग बात है। बैल खेत में घुस गया, उसको वहां से भगाने के लिए कोई रास्ता नहीं मिला तो क्या किया, गोली मार दी। ऑपरेशन से पूरी बुलेट उसके पेट से निकाली गई। सेवा नहीं कर रहे और इतना बड़ा अत्याचार हम गौवंश पर कर रहे हैं, ये कितने बड़े दुख की बात है। इस एक ये जब हॉस्पिटल शुरू हो रहा था, आपने बहुत कम सुना होगा गौमाता का कोई हॉस्पिटल है, अधिकतर गौशालाएं होती है, लेकिन ब्रज में गौशाला बहुत है, वृंदावन मथुरा, हॉस्पिटल कोई नहीं था। तो हॉस्पिटल का विचार चल रहा था, हम सब पूरा ट्रस्ट परिवार सोच रहा था कि हॉस्पिटल बनाए, सबके मन में विचार आ रहा था कैसे बनेगा, क्या होगा, कैसे व्यवस्थाएं होंगी, सबको कुछ ना कुछ चिंता थी। तो मेरी चिंता क्या थी, मेरी चिंता बस यही थी, चलो आप हॉस्पिटल तो बना दोगे पर इतनी बीमार गाय कहीं से मिलेंगी। हॉस्पिटल शुरू हो गया, प्रभु कृपा से दो वर्ष पूर्व इलाज शुरू हो गया। अब बीमार गाय पहले ये था मिलेंगी नहीं मिलेंगी, अब पता चला कि बीमार गाय कितनी भारत के अंदर है। हम पिछली बार आए थे शायद, तब यहाँ भी प्रवचन हुआ था एक दिन का, तब यहाँ पर प्रभु कृपा से जो भी धन आया वहाँ भारत जाकर के उसका एक बहुत बड़ा शेड बनाया गया गौ माताओं के लिए। तो उसको बना दिया, अगर अभी एक साल पूरा भी नहीं हुआ तो अभी दो चार दिन पहले ही फोन आया था भारत से हॉस्पिटल से कि पूरा हॉस्पिटल एकदम फुल हो चुका है, इतनी बीमार गाय। हमने सब अलग अलग वार्ड बनाए हैं जिसमें कम से कम पचास गाय जो है वो आधे पैर वाली है, एक पैर जिनका कटा हुआ है, सिर्फ तीन पैर से चलती है। क्यों? क्योंकि रोड पर मार के चले जाते हैं पैर के ऊपर से, अब उस पैर को बहुत ज्यादा डैमेज हो तो उसको बचाया नहीं जा सकता, फिर उसको काटना पड़ता है। तो पचास गौवंश ऐसे हैं जिस जिनके एक पैर नहीं, पचास गौवंश ऐसा है जिसको कैंसर है, और अधिकांश गौओं को कैंसर जो होता है वो सींग में होता है। पचास ऐसे हैं जो आई सी you ward में भर्ती है, एकदम जो सीरियस हालत में। और मुझे कहते हुए बड़ी खुशी होती है इस बात की, मैं ये सिर्फ इसलिए आपको बता रही हूँ क्योंकि हम लोगों को पता नहीं है गाय के साथ क्या हो रहा है। हमारे हॉस्पिटल में पहली बार एक चीज ऐसी शुरू की गई जो आज तक भारतवर्ष में और शायद मेरी नजरिए में तो शायद कहीं भी आज तक नहीं हुई। तीन पैरी तीन पैर वाली गायों के लिए एक प्लास्टिक का, जैसे ह्यूमन कोई भी विकलांग होता है तो उसके लिए कैलिपर्स बनाया जाता है, प्लास्टिक का पैर बनाया जाता है, लेकिन पशुओं के लिए या गाय के लिए आज तक ऐसा कहीं भी कोई प्लास्टिक पैर आर्टिफिशियल नहीं बनाया गया। किंतु हमारे सभी जो हॉस्पिटल टीम के जो डॉक्टर्स हैं, जो सेवक हैं, मैं उनको धन्यवाद देती हूँ कि उन्होंने ऐसी रिसर्च की, ऐसा प्रयास किया कि प्लास्टिक का पैर गौ माता के लिए वहां बनाया गया, जिससे गौ माता को पैर लगाया जाता है और फिर गौ माता आराम से उस पर चल सकती है। ये कुछ समय पहले ही शुरू किया गया, प्रभु कृपा से बहुत सफल हुआ और धीरे धीरे आगे वो बढ़ रहा है। बहुत सारे, क्योंकि ये हॉस्पिटल में रिसर्च भी यहाँ की जाती है। एक गाय आई थी कुछ समय पहले, हमारे श्याम सुंदर जी भी उस समय वहीं थे, उन्होंने भी देखा था। एक गाय को कोई कत्लखाने ले जा रहा था, तो उसको जल्दबाजी में चढ़ाने के चक्कर में किसी कसाई ने मारा। हाँ, ये पैर जो है प्लास्टिक पैर है जिससे गाय चलती है, प्लास्टिक का पैर उनको लगाया जाता है। तो क्या हुआ, वो गाय को यहां से किसी कसाई ने कोई उसके अस्त्र से काट दिया, तो काटा तो सही लेकिन वो पूरा नहीं कटा, आधा गर्दन कटी।
तो उसको बचाने के लिए कोई गया तो छोड़ के भाग गया गाय को। अब वो गाय का आधा गर्दन कट गया। अब क्या हो, अब वो सांस जो ले रही है गाय, वो उसका नाक से सांस बंद हो गया, यहां से सांस लेती है, बड़ी जोर जोर से आवाज आती। तो उसको हॉस्पिटल में लाया गया। तो आपने देखा होगा कुछ लोगों को जो गले में कैंसर होता है तो यहाँ एक छोटी सी पाइप लगाई जाती है, इंसानों की पाइप। तो अब यहाँ गाय का जो गर्दन कटा उसमें क्या करेंगे, तो डॉक्टर ने सोचा चलो इसी को थोड़ा मॉडिफाई करके गर्दन में लगाया जाए। हमारे एक डॉक्टर साहब है, बड़े अच्छे हैं, मुख्य जो पूरे डॉक्टर्स की टीम है, दस टीम है, जो पूरा दिन रात, रात के दो बजे भी उनको कहो आपका ऑपरेशन करना है तो रात को दो बजे उठ जाते हैं। तो यहाँ पर वो जो पाइप है इंसानों का, उसको मॉडिफाई करके लगाया गया और उस पर ऊपर पट्टी बांध दी गई ताकि धूल अंदर ना जाए। और अब वो गाय एकदम स्वस्थ है, यहाँ से सांस लेती है, उसकी आवाज़ चली गई है लेकिन उसका श्वास जो यहाँ से आराम से लेती है और कोई भी उसको परेशानी नहीं, खाना पीना सब प्रारंभ हो गया। तो हम सब प्रयास में लगे हैं, ये छोटे छोटे प्रयास ही गाय को बचा सकते हैं, अन्यथा गाय को बचाना भारत में आज बहुत बड़ी चुनौती बन गई। और केवल यहाँ तक जो गाय की रक्षा करता है उसके विरोध में बहुत सारे लोग खड़े हो जाते हैं, क्योंकि जिनका धंधा इससे चल रहा हो उनके धंधे को रोक दिया जाए तो बहुत सारे लोग विरोध में भी खड़े हो जाते हैं। लेकिन जब गाय माता को रक्षा करने का प्रण ले लिया तो किसी भी बात से फिर डरना नहीं होना चाहिए। अभी भी हमारे हॉस्पिटल में दो एम्बुलेंस है जो जाती है दिन रात ट्वेंटी फोर सेवन। एक भाई मुझसे अभी यू एस में पूछ रहे थे कि मैंने फ्लायर पढ़ा, उसमें कहीं लिखा है, मुझे मालूम नहीं, मैंने पढ़ा नहीं, पर वो बोल रहे थे कि उसमें लिखा है कि छह बजे हॉस्पिटल बंद हो जाता है। मैंने कहा ऐसा तो कहीं नहीं लिखा, पर फिर भी आपको लगता है आप आधी रात को भी वहां के दे सकते हैं। हमारे दिन की पूरी टीम अलग है, रात की पूरी टीम अलग है। क्यों? क्योंकि वो स्वस्थ गाय नहीं है, बीमार है, ऐसी है जिनको उठा के बदलना पड़ता है, वो खुद उठ करके दूसरी तरफ भी नहीं बदल सकती। इसलिए पूरी रात वहां सेवक रहते हैं कि किसी भी गाय के नीचे एक गोबर तक भी कहीं ना रहे। तो गाय चार बजे से ही मारी जा रही है। हम सब उसमें प्रयास करें, जिन जिन चीजों से हम गो हत्या को बंद कर सकते हैं, मांस खाना, लेदर का उपयोग। क्यों? क्योंकि हम सब सनातनी हैं, और केवल सनातनी नहीं, गावो विश्वस्य मातरम, वेद शास्त्र कह रहे हैं गाय विश्व की माँ है, केवल सनातन धर्म की नहीं, हर धर्म की माँ है। तो हर धर्म का दायित्व बनता है वो माता की सेवा और गौ माता की रक्षा करे। अच्छा, मैं आपसे एक प्रश्न करूं, यहाँ कितने लोग हैं जिनके घरों में गाय है?
बहुत अजीब सा प्रश्न है ना, बड़ा अजीब प्रश्न है। स्टैचू है, चलो कम से कम स्टैचू तो है। आजकल के बच्चों को ना ये नहीं पता ये दूध माखन आता कहाँ से, उनको बस ये पता फ्रिज से आता है। गाय कौन है उनको कुछ नहीं पता। गाय हमारी माँ भी है उनको नहीं मालूम। क्यों? क्योंकि हमने उनको बताया नहीं। अभी जब बातें चल रही थी गाय को ऐसे मारा जाता है तो सबको बड़ा दर्द हो रहा था। क्या आपको नहीं लगता कि हम सबके परिवार में, हम सबके जीवन में भी एक गाय तो कम से कम होनी चाहिए? अगर आप पांच घर में सदस्य हैं, पांच मेंबर हैं फैमिली के, तो छठवां मेंबर आपके घर में गौ माता होनी चाहिए। जब आप कुत्ता पाल सकते हैं, जब आप बिल्ली पाल सकते हैं और कुछ कुछ फार्म हाउस में आप घोड़ा पाल सकते हैं, तो गाय नहीं पाल सकते? पर चलिए मान लीजिए यहाँ असुविधा भी है, रूल्स भी नहीं है कि आप गाय रख सके, लेकिन फिर भी कम से कम हर एक के जीवन में एक गौ माता अवश्य होनी चाहिए, जिसके लिए हम सब ने एक प्रयास किया। जो लोग भारत में भी बड़ी बड़ी मेट्रो सिटी दिल्ली बॉम्बे हुई, जहाँ लोग फ्लैट्स में रहते, गाय नहीं रख सकते, तो हमारे हॉस्पिटल में सब जो भी व्यक्ति हो, जो भी अपने परिवार से एक गौ माता को सदस्य के रूप में जोड़ना चाहे, उनको जोड़ सकता है। अब जब आपके घर में परिवार में कोई बालक जन्म होता है तो उस बालक का नामकरण कौन करता है? माँ बाप करते हैं। क्या नाम है, क्या इसका नाम रखना है, माता पिता करते हैं। तो जब गाय आपके परिवार से जुड़ेगी तो उनका नाम भी आपको ही रखना पड़ेगा। तो यानी गाय जब आप अपने परिवार से जोड़ते हैं तो उनका नामकरण भी आप करते हैं। गौ माता का टोकन नंबर, इंश्योरेंस नंबर, वो सब आपको दिया जाता है। आपको उनका फोटो, चित्र दिया जाता है कि जब भी आप वृंदावन आए तो आकर के अपनी गाय से मिल सके कि ये ये आपकी गाय है। कोई कुछ नाम देता है। यू एस ए में एक माता जी थी, उन्होंने अपनी गाय का नाम दिया Chitralekha.